Hi friends, today we are going to do few questions of reasoning and type is number coding. Number coding is a very important type in competitive examination point of view. And today we will do very easy tricks in questions. Question number 1, in this number coding, name is called as 9892. Name को code क्या दिया है? 9892 और Home को code क्या दिया है? 7497. यह simplest type है number coding की, जिसमें यहां देखें, यहां भी लिखा हमने Name का 9892 और Home का 7497. और question क्या है? What would be the moon is called in that code language? कि moon का इसी language में code क्या होगा? तो बड़ा ही आसान है, जैसे moon का हमने code लिखना है, तो M का code देखिए, यहां पर क्या है? M का code है 9. So, we will write 9 here. O का code, O का code है 4. तो दो बार O आ रहा है, तो दो बार 4 आएगा. और फिर N, N का code क्या है 9? तो नीचे N का code क्या बन जाएगा 9? So, finally, answer will be 9449. तो यह बड़ी ही simple trick है, इन questions की. लेकिन, second question थोड़ा साइज से complex है, यह बड़े ध्यान से करना होगा. कम्प्यूटर का code हमें दे रखा है, यह, 36473259. और हमें code किसका find out करना है? टैबलेट्स का. तो कम्प्यूटर की इस coding को ध्यान से समझेए. यह हमें vertically लिखा है यहाँ पर. पहले तो कम्प्यूटर के जो codes हमें given है, C के आगे 306, तो यह हमने 36473259 लगातार लिख लिख लिए है. लेकिन यहाँ से एक pattern बनाना पड़ेगा कि यह code दिया किस तरीके से गया है. क्या note किया हमने कि C की value 3 दे रखी है. और English Alphabets में C आता भी तीसरे नमबर पे है. तो इसलिए C का code 3, तो हमें समझ आ रहा है कि यह pattern, routine pattern follow हो रहा है. अब O का 6 है, तो हमें पहले सोचना है कि O का rank क्या है? O, actually English Alphabets में 15 नमबर पे आएगा, 15 नमबर पे. तो यहाँ से हमें पता लग रहा है कि अगर यह 15 नमबर पे है, तो 1 और 5 को add किया गया है. और 1 और 5 को add करके क्या बन रहा है? 6 बन रहा है. तो similarly हम पहले सभी का check करते हैं, M का अगर 4 code given है according to question, तो English Alphabets में M 13 नमबर पे आता है, तो 1 प्लस 3, 4 बन रहा है. Same way P 16 नमबर पे है, तो 7 बनेगा. U का rank है 21st, तो 2 प्लस 1, 3 बनेगा. T का 20 है, तो 2 प्लस 0, 2 बनेगा, और R का 18 है, तो 1 प्लस 8, 9 बनेगा. E तो बैसे ही पांचवे नमबर पे है. तो इस तरीके से हमें computer code का pattern समझ आ गया पहले. एक बार जब pattern समझ आ जाए, तो फिर आगे next code निकालना बहुत असान है. अब देखिए, tablets का code क्या होगा, यहां से देखिए, tablets लिखा हमने. T का 2 होगा, वो मुझे यहां से पता जल गया, क्यों T का हमें 2 गिवन है. A पहले नमबर पे आता है, B दूसरे नमबर पे आता है, L. अब L यहां पे तो नहीं आ रहा है, लेकिन हमें pattern पता है. क्या pattern है? L English Alphabets में 12th नमबर पे आता है, यानि कि 1 प्लस 2 करना पड़ेगा, तो L का code क्या बनेगा? 3 बनेगा. तो L का code हमने 3 ले लिया, E पांच में नमबर पे आता है, T यहां से 2 हमने उठा लिया, अब रही बात S की. अब S computer में तो नहीं आता, लेकिन S हम English Alphabets में count कर सकते हैं, S 19th नमबर पे आता है, 19, अब अगर यह 19th नमबर पे है, तो 1 प्लस 9 क्या होगा? 10, 10 को further 1 प्लस 0 करेंगे तो क्या बनेगा? 1 बनेगा. तो S का code हमें क्या लेना है? 1. इस तरह से tablets का final answer बन जाएगा 2, 1, 2, 3, 5, 2, 1. यह दो type के questions हैं, ओपर वाला बिलकुल असान है, लेकिन जो नीचे वाले type है, इसको थोड़ा सा understand करना पड़ता है, लेकिन मुश्किल बिलकुल भी नहीं है, और अक्सर इसी type के questions पेपर में ज अक्यू